इस अभिनेता के घर वाले चाहते थे बेटा इंजिनियर बने लेकिन इन्हें पसंद था फिल्म गौं में होने बाले नाटकों में वे बढ़ चरकर हिसा लिया करते थे चदरकांता में इनके किरिदार को लोगों ने खूब सराहा रमायन में रावन और महाभारत में कंस के किरिदार में लोगों ने इन्हें खूब पसंद किया बिहारी में जोड़के आज के सिग्मेंट में बात एक ऐसे बिहारी के बारे में जिसने अपनी प्रतिभा का लोहा टीवी के साथ ही बड़े परदे पर भी मनवाया वह आज भी अपने रियल नाम से गम फिल्मों के नाम से जयदा जाना जाता है इस अभिनेता को इस बात का आज भी दुख है कि उसे उसके काम का हिसाब यानि कि उसे सही तरजी नहीं दी गई वह जब बड़े परदे पर आया तो सरफरोज का मिर्ची सेठ को जीवन्द कर दिया उसके बाद जब वह गंगा जल्क में बड़े परदे पर दिखाई दिया तो बेइमान पुरिसवाले के उस भुरे लाल के किरदार को कौन भूल सकता है इस नाम को हर किसी के जुवान पर ला दिया दर लेजेंट आव भगत से फिल्म में साथचाथ चंसेखर के रूप में हम उसे देख सकते हैं बिहारी लाल अखिलेंद्र मिस्र ने जिस करेक्टर को पकड़ा उसे जिवन्द कर दिया अखिलेंद्र मिस्र को आज भी हासिये का सुपर अस्टार कहा जाता है इस बिहारी अभिनेता का जन्म बिहार के सिवान जिले में हुआ था वह च्छा भाईयों में सबसे छोटे थे इनकी प्रणबिक सिच्छा गुरुकूल में हुई थी बता दें कि उनके पिता अच्छा दिर्पती मिस्र गुपाल गंज में डिये भी अस्कूल में पढ़ाते थे इस जवरान वे तीन से चार साल तक यहीं पर पढ़ाई किये उसके बाद उनके पिता का तवादला हो गया और अखिलेंदर आगे की पढ़ाई के लिए छपरा आ गए छपराम उन्होंने उस कॉलेज में अडिविशन करवाया जहां देश के पहले राजपती राजेंदर परदाद ने पढ़ाई की थी अखिलेंदर को उनके घर वाले एक इंजिनियर बनाना चाहते थे बिहार में अपने बेटों को इंजिनियर और डॉक्टर गारजियन की पहली पसंद होती है अखिलेंदर के माता पिता भी यही चाहते थे लेकिन अखिलेंदर के मन में कुछ और ही चल रहा था अभी एंजिनियरिंग की परिक्षा फेल हो गए तब उन्होंने छपरा में राजिंदर कॉलेज में उन्होंने फिजिक्स ओनर्स लिया और बीएसी की पढ़ाई की अखिलेंदर अपने बच्पन के दिनों को याद करता हुए बताते हैं कि उन्होंने यह भी बताया कि उस जमाने में हमारे संस्कार और लिहाज ऐसे थे कि हम लोग पीता जी के सामने आते तक नहीं थे उस जमाने में पिताजी को कोई बात कहनी होती थी तो हम दूर सामने ख़ड़ा हो जाते थे और बड़ी मुश्किल से अपनी बात कह पाते थे हमें जो बात कहनी होती थी हम अपनी मा को बताते थे और मा पिताजी को बताते थे इस तरह से हम अपनी बात को अपनी पिताजी तक कह पाते थे इस तरह एक दिन अखिलेंदर ने अपनी माँ से कहा कि वह फिल्मों में काम करना चाहते है माने यह बात पिताजी को बता दिया इसके बाद आखरी फैसला पिताजी का आना था उन्होंने जो जवाब दिया वह जवाब माया नगरी तक जाने का रास्ता कोलता था उन्होंने यह बता दिया कि मैंने उसे कहां रोका है कुछ करने के लिए फिर क्या था अखिलेंदर की गारी चल निकली अखिलेंदर को बच्पन से ही फिल्मों में मन लगता था गॉख में होने वाली नाटक में वूख बड़ चढ़कर किसा लिया करते थे। वो बताते हैं कि उस जमाने में गॉख में नाटक पेट्रो मैक्स से हुआ करता था और उसी की उजाले में वो नाटकों को करते थे और लान टेन के लाल रोश्णी में वो रिहलसल किया करते थे गाउं से जब वो निकले तो उन्होंने इप्टा जोईन कर लिया, यहां उन्हें खूब थेटर किया, अखिलेंदर ने जब इंटर्व्यू में यह भी बताया कि उस समय एक ब्राह्मन परिवार करार का पढ़ा लिखा भी है, और वह नाटक और फिल्मों के बारे में सोच रह है, ऐसे में उन लोगों को बहुत समान नहीं मिलता था, उस समय की बात नहीं है, आज भी सिनेमा और थेटर में गाउं समाज में बहुत तरजिह नहीं मिलती है, जितना कि डॉक्टर इंजिनियर बनने पर मिलती है, अखिलेंदर बताते हैं कि फिल्मों में आप लाग पैसे कमाले जिये, लेकिन गाउं के लोगों का नजरिया वैसा ही है, वो आज भी उसी तरह से सोचते हैं, अखिलेंदर यह भी बताते हैं कि आज अगर मुझे ऑसकर अवाड भी मिल जाये तो मेरा ब्रांड चंदरकांता ही है, उन्होंने यह भी कहा कि लोग आज भले ही मुझे अलग किरदार से जाने, लेकिन गबर की तरह क्रूर सिंग का किरदार भी मेरा ब्रांड है, उन्होंने चंदरकांतार सिरियर में रोल मिलने की घटना का जिक्र करते हुए, कहा कि साल 1993 में जब मुझे पता चला कि निर्जा गुलेरी मुंबई से दिल्ली आई हुई है, तो उनसे मिलने पहुचा, वहाँ जाने के बाद देखा कि पहले से इकलाकार लाइन लगा कर खड़े है, जब मेरी बारी आई तो उन्होंने पूछा कि चंदरकांता पढ़े हो, मैंने बीना बक्त गवाय बोल दिया, नहीं, निर्जा को यह बात अच्छी लगी, उन्होंने कह था कि साइद वह हमारे इमांदारी से प्रभावित हुई और मुझे क्रूर सिंग का वर रोल दे दिया, अखिलेंदर का बॉलीवूड में फैनमी करियर की सुरुआत छोटे परदेस हुई थी, वह उडान सिरियल में सबसे पहली बार साल 1990 में दिखाई दिये थे, उसके बा साने में आई फिल्म दो आँख बारा हाथ जिसमें उन्होंने एकका किरदार निभाया था, उसके बाद साल 1990 में आई फिल्म सर फरोस में उनका मिर्ची सेट का किरदार कौन भोल सकता है, इसी साल टीवी पे उनका एक सिरियल आया तुफान जिसमें राय सहा के किरदार में उवे दिखाई दिये, इसके बाद एक के बाद एक फिल्मों में उवे काम करने का उन्हें मौका मिलता रहा, जिसे लागान, दन्ली जेंट ऑभगसी, गंगाजल, आच, हलचल, दिवार, बीर जारा, अपहरन, सुट आउट लोखंडवाला, दिली, अतिथी तुम कब जाओ यह वे फिल्में हैं, जिसने उनका किर्दार दरसकूं के दिलों दिमाग में चचा गया था, साल 2008 में आई सिरियल रामायन, जिसमे हुए रावन के किर्दार में दिखाई दिये, साल 2012 में, देवो कदेव महादेव में हमने उन्हें महाराज बालिक के रूप में देखा, एक समय कि सबसे पॉपुलर टीवी सो माना जाने वाला यह सिरियल दिया और बाती में अखिलेंद्र मिस्ट दिखाई दिये थे साल 2013 में रिलीज हुई सिरियल महाभारत के कंस के रूप में वे दिखाई दिये इसके बाद वे कई बार क्राइम पेट्रोल के कई एपिसोड में अख अखिलेंद्र मिस्ट नए नए किरदारों में इसी तरह दिखाई देते रहे और जब चलते चलते एक सवाल के साथ आपको छोड़े जाता हूं आपको अखिलेंद्र मिस्ट का कौन से किरदार सबसे अच्छा लगता है आप हमें कमेंट करके जरूर बताएं